हाई फ्रेंड्स वेलकम टो नीसी जाओं आज देखिए मैं कैप बनाना पहले ही बता चुकी है कैप की फ्रील भी बता चुकी हूँ आज मैं यह साइड वाली जो पट्टी है बच्चों की यहां से इस परकार से जब हम इसे लॉक कर देते हैं तो यह टाइट हो जाती है बच् इसे ही लगता है तो मैं ऐसे ही पहले बना लूँगी ताकि यह बच्चों के गले में जा करके बिल्कुल अस्टिक हो जाएं तो यह दाइने साइड से मैं स्टार्ट करूंगी मुझे आप दो पूर जो भी है आप छोड़ दीजिएगा इधर से इतना और यहां से एहां तक इतना चोड़ाई लेकर के आप अनुमान अपरोक्स कि एक अंगुल से थोड़ा सा ज्यादा से आप इस परकार से अपना जो है अश्टार्ट कर सकती हैं बुनाई तो देखिए हम क्या करेंगे यहां पर इस परकार से यह हम इस परकार से जो है घर को यहां से हम उठाना सुरू करेंगे यह देखिए जिस परकार से आप कुरोसिया से करते हैं उसी परकार से आपको जैसे असान लगते हैं आप उस परकार से इस तरह से घर उठाते हुए चलिएगा तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यार, ग्यार, बार, 11, 12, 14, 14 पंदे हमने यहां पर उठा रखे हैं यह क्या होगा यह पट्टि बनाने से हैं कि बच्चों के गले से निकलते भी नहीं है, बच्चे ऐस निकाल करके टोपी फेकदेते हैं तो, निकलते भी नहीं जिसे जो कि ठंड बच्चों को लगती है यहां से तो वो भी यह जो बच्चों का धका हो रहता है इसलिए इस तरह से मैं यह लूप बनाती हूँ तो देखिए पहला फंद हम उतार लेंगे और सारे फंदे जो है हम यहां से उल्टा इस परकार से बुनना अस्टार्ट करेंग जाएंगे यहां से हमने स्टार्ट किया था तो यह खुलने का डर है मैंने नौट लगा दिया है अब देखिए रॉंग साइट से हमें क्या करना है पहला फंद हम उतार लेंगे दागा हम अपनी और करेंगे इस परकार से हमें पीछे से धागा इस परकार से लाना है आगे से नहीं लाएंगे और उसके बाद हम फिर से उल्ड़े सिलाई बना करके कम्प्लीट करेंगे पूरी सिलाई जो हम इसी परकार से कम्प्लीट करते हुए चलेंगे और दस सिलाईयां जो हम पहले कम्प्लीट कर लेते हैं इ मैं को यह मिट थोड़ा अभी कम लग रहा तो थोड़ा हम और से बनाएंगे कि दो तीन सिलाइयं हम और इसमें करेंगे पहले यह मुझे कम लगज दस आएब बनाने के वाब देर भी तो फिर से हम हम इसे दो तीन सी लाइया और इसी परकार से हम बनाएंगे कि इसमें देखिए हमने जो है अठारा फंदे लिए हैं आप कैप के इसाब से लिजेगा यह जो कैप मेरा बन रहा है यह आप 6 महीने से लेकर के 1.5 साल तक के बेवी को या फिर 2 साल अगर आपका बेवी दूला पतला तो आप 2 साल तक के बेवी को भी पहना सकते हैं तो इसलिए मैंने 18 फंदे लिए हैं, अगर आप 2 साल से ले करके 4-5 साल तक के बच्चों का कैप बना रही हैं, तो आप यह जो 18 फंदे हमने लिए हैं, उसकी जगह पे आप 25 फंदे लीजिएगा, क्योंकि बच्चे का सर बड़ा होता है, तो उसकी जो कान के पास का जो पोर् जो देखिए, यह 2 साल से ले करके 5 साल तक के बच्चे का कैप है, तो इसमें मैंने यह जो है पोर्शन, यह चोड़ा बनाया है, यह मैंने 25 फंदों से बनाया है, यह थोड़ा चोड़ा है, क्योंकि यह 2 साल से ले करके 5 साल तक के बच्चे का है, लेकिन यह जो है, मैंने ब आप जिससाब से अपना कैप बनाएगा बच्चे का उससाब से आप अपने यह साइड वाले पट्टी बनाएगा तो देखिए यह हमारी जो है दूसरी सिलाई कम्प्लीट होने वाली है अब हम क्या करेंगे एक सिलाई और इसी प्रकार से हम बनाएगे यानि कि टोटल जो है हमारी तेरा सिलाई इस प्रकार से उल्टी बनेगी दोनों साइड से इस प्रकार से हम इसे उल्टी ही बनाएगे कि देखिए हमने तेरा सिलाई जो है बना करके ओल्टी कम्प्लीट कर लिया अब देखिए यहां से हमें क्या करना है कि पहला फंद हम इस प्रकार से उतारेंगे और धागा हम आगे लाएगे पीछे से और उसके बाद हम यहां से फंदे घटाएंगे हम दो फंदे का एक फंदा इस प्रकार से करेंगे और फिर सिलाई जो है हम इसी प्रकार से से उल्टी बनाते हुए इस प्रकार से हम चलेंगे अब देखिए लास्ट में हमारे तीन फंदे बचे हैं तो फिर से वही प्रोसेस दो का हम एक फंदा इस परकार से करेंगे और यह जो है एक फंदे लास्ट के हम उल्टे बनाएंगे यह घटाने का काम जो हम एक साइड से ही सिर्फ करेंगे अब पहला फंदा मुतार लेंगे दूसरा फंदा हम इस परकार से उल्टा बुनेंगे और इसी परकार से हम पूरी सिलाई कम्प्लीट करेंगे यह देखिए हमने एक वर घटा लिया है फिर से हम धागा अपनी और करेंगे एक फंदे उतार करके और फिर से हम दो फंदों का एक फंदा इस परकार से हम करेंगे फिर हम उल्टे इस परकार से हम बनाते हुए चलेंगे अब देखिए यहां पर फिर से हमारा तीन फंदा बचा है तो दो फंदे का हम इस परकार से एक फंदा करेंगे और लास्ट का फंदा हम उल्टा इस परकार से हम बना लेंगे अब देखी क्या करना है पहला फंदा हम इस प्रकार से उतारेंगे और दूसरी साइड से हम पूरे फंदे इसी प्रकार से सिर्फ उल्टे बनाते चलेंगे तो को अपयाँ इसर्फ कार से हमने बना लिया अब देखिए आगए फिर से हम फंदा एक फंदा उतारेंगे और धागा हम अपनी वर करेंगे और इन दो फंदों का हम एक फंदा इस प्रकार से हम करेंगे फिर से हम उल्टा बुनेंगे सारे फंदे को लास्ट के हम तीन फंदे रखेंगे और इन दो फंदों को हम एक फंदा इस प्रकार से बनाएंगे और लास्ट के फंदे हम उल्टे बुनेंगे उल्टी साइट देखिए फिर से हम फंदा उतार लेंगे और सारे फंदे इसी लाई में हम सीधे बुनेंगे सारे फंदे हम इसी प्रकार से उल्टे बुनेंगे यह हमने उल्टे फंदे बना लिये हैं अब देखिए हमें क्या करना है पहला फंदा हम उतार लेंगे अब हम धागा अपनी और करेंगे और हम दो फंदों का जो है यहां पर एक फंदा इस प्रकार से बनाएंगे फिर हम दो फंदे इस प्रकार से हम उल्टे बुनेंगे फिर हम दो फंदों का एक फंदा करेंगे और लास्ट के फंदे जो हैं हम उल्टे बुनेंगे यानि अब हमारे छे फंदे बच गये हैं तो हमें ऐसे ही यह फंदे अपनाएं एक ओड़ा यह बनाएंगे और यह दूसरा अमने बनाएंगे सबखाए particulier अब हम इस परकार से पलसे यह घर्री जो नहीं चलीने को नहीं आई होन। और ये एक फंदा जो है इस पे पलेट देंगे और ये लास्ट का फंदा जो है हम उल्टा इस परकार से बना लेंगे हमने यहाँ पे दो फंदा कम कर दिया, छे से हमारा चार हो गया, तो अब देखिए हमें क्या करना है, पहला फंदा हम उतारेंगे और दूसरा फंदा हम इस परकार से बुनेंगे, अब हमने दो फंदे यहाँ पे कम किये हैं, तो दो फंदे हमें बनाने भी होंगे, उसके करा लिए फिर हम देखिए क्या करेंगे इस परकार से हुमने लिया और ये दूसरा अपर दा हमने चड़ा लिया कि इस देखिए और ये दो फंद हो गए तो ये टोर्टल हमारे 6से प्रविक दे बापस आ वे सिरा पे हम बें बट्म लएंगे उसकी काज हमने बना रखी है फिर हम पहला फंद उतारेंगे और सारे फंदे को हम इस परकार से उल्टा बना लेंगे बस यह जो है यह काम यह वाला सिर्फ हम एक साइड ही करेंगे क्योंकि हम यहां पर दूसरी साइड में हम बटम लगाएंगे देखिए यह वाला काम जो है हमने यह वाला काम किया है दू इस परकार से हमें जाली नहीं बनानी है क्योंकि यहां पर हमें बटम एक ही साइड लगा नहीं होता है दोसे ही साइड तो हमारा बटम नहीं रहेगा तो इसलिए मैंने एक ही साइड यह जाली बनाई है अब देखिए धागा हम अपनी और करेंगे उसके बाद फिर हम धागा सारे पंदे को एक से करके हम यहां से क्लोज करते हुए चलेंगे देख कर दिया फिर इन दो फंदो को हम 1 कंदा ये हैं छे उन्दी दो फंदों को हम एक साथ लेंगे इस परकार से बुनेंगे एक पंदा हो घ Ready दो फंदों का हम लेंगे और एक साथ इस परकार से बंद करेंगे फिर हम दो फंदों को लेंगे इस परकार से हम बंद करते भी चले जाएंगे यह देखिए यहाँ पर हमारा यह जो है अब बंद हो गया और यह जो हमारा लूप बंकर के बटम लगाने के लिए तैयार हो गया है अब द्वूसरी साइड से पट्टी बन गई हमारी रूसरी साइड से भी हमें ऐसे ही करना है सेम यह में दो पोर जो है जो भी हो दो इंच छोड़ देनी है और फिर हमें यहां से घरा स्टार्ट करना होगा 18 पंदे क्योंकि हमने उस साइड अठार लिए तो इस साइड भी हम 18 ही लेंगे अगर हम उस तरफ 25 पंदे लिए होते तो इस साइड भी हमें 25 पंदे लेने होते दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो देस 11 12 13 14 15 16 17 और यह अठार आठार यह गारई यह थारा फंद हमने चड़ा रखे हैं अब सारी सिलाइं हम उसी परकार से कंप्लीट करेंगे जैसे हमने इस साइड के किये थे बस यह जाली हमने दिया है वह जाली नहीं पड़ेगी डाइरेक्ट इसी परकार से हमारे यह साइड भी बनता हुआ चला जाएगा यह दिखिए हमने इस साइड के भी जो है पत्ते बना करके हमने पूरे कर लिए हैं अब इसे हम इस परकार से क्लोज करेंगे दो फंदो का हम एक फंदा इस परकार से बुनेंगे या इस परकार से भी कलोज कर सकती हैं यह फंदा हमने बुन लिया और पीछे वाले फंदे को हम इस परकार से इस पर उतार देंगे फिर हमने एक फंदा बुना और इस परकार से फिर पीछे वाले फंदे को हम इस पर उतार सब्सक्राइब उतार सकती है आपको जैसे एजीलिग लगता है पूस परकार से बनाएए यह ढ이के भाएं कि तैयार हो गया है ऐसे इससरेव अपना उपिक तो इस परकार आपको आइडिया नहीं आएगा यह देखिए हमारा पोर्सन जो है पीछे रहेगा और यह जो है आगे इस परकार से रहेगा बच्चे के गले में फसर और यह जो मैंने फ्लावर यहां पर लगा रखा इस यह मैंने बनाने के लिए पहले ही बता दिया है इसकी वीडियो में भ देख सकते हैं तो यह हमारी कैप बन करके रेडी हो चुकी है बिलकूल अब इसकी हमें सिर्फ सिलाई करनी है हम इस परकार से इस कैप की sily करेंगे यह देखिए कैप जो है इस परकार से बन करके हमारी रेडी हो गई है बहुत ही सुंदर कैप है बहुत ही प्यारा कैप है बहुत ही कुशुरत है यहां फिलावर लगना अभी क्वाखी वे ने दूसरे वीडियो में बता दिया है कि फ्लावर कैसे बनाना है उसकी लिंक मैं डिस्क्रॉप्शन बॉक्स में दे दूंगी आप वहां से जाकर विडियो देख सकते हैं कि फ्लावर मेंने कैसे बना करके लगाया है तो देखिए कितना फुशूरत लग रहा है कितना प्यारा लग रहा है यह कैप जो है आप देख सकते हैं साइज से ही अनुमान लगा सकते हैं कि यह जो है जीरो से लेकर के डेढ़ साल या दो साल तक के बच्चों के अराम सी यह कैप हो जाएंगे उसमें कोई दिकत नहीं होगी आपकर दो 2 साल तक के बच्चों का परफेक्ट साइज है यह बहुत ही प्यारा डिजाइन है यह बहुत ही सुंदर डिजाइन है तो दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगऊ तो किरपे से लाइक करें शेयर करें and सबस्क्राइब करें धन्यवाद दोस्तों